bmd college Dayalpur के इतिहास पार्ट वन के छात्रों, विद्यार्थियों, आज ई कंटेंट के रूप में इतिहास के अध्ययन सामग्री के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक प्राचीन भारतीय साहित्य पर आप लोगों के समक्ष चर्चा करने जा रहा हूँ। किन किन स्रोत, किन किन प्राचीन भारतीय साहित्य के आधार पर इतिहास का निर्माण किया गया, इतिहास में उनका क्या महत्व है, क्या योगदान है, उस पर चर्चा की जाएगी। प्राचीन भारतीय साहित्य के अंतर्गत वैदिक साहित्य में वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक ग्रंथ, उपनिषद, वेदांग, पुराण, स्मृति ग्रंथ आदि आते हैं। इसके अलावा बौद्ध साहित्य, जैन साहित्य, लौकिक साहित्य, संस्कृत के प्रमुख कवि तथा ग्रंथ, नाट्य साहित्य, गद्य साहित्य, ऐतिहासिक कवि तथा ग्रंथ, कथा साहित्य आते हैं। सबसे पहले वेदों पर चर्चा करेंगे। वेद भारतीय संस्कृति का आधार है तथा भारत के प्राचीनतम धर्म ग्रंथ है। वेद शब्द का अर्थ ज्ञान होता है। इस प्रकार इसमें भारत का प्राचीन ज्ञान सुरक्षित है। भारतीय परंपरा वेदों को अपौरुषेय अथवा ईश्वर निर्मित मानती है। इसके अनुसार सृष्टि के आदि में ब्रह्मा ने कुछ ऋषियों को मंत्रों का प्रकाश दिया। ऋषियों ने उन्हें अपने शिष्यों को बताया। यह क्रम चलता रहा तथा यह ज्ञान श्रवण परंपरा से सुरक्षित रहा, यानी सुनकर, यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को, एक गुरु से दूसरे शिष्य को, फिर उस शिष्य से अगले शिष्य को यह ट्रांसफ़र होता रहा सुनकर। इसलिए वेद को श्रुति साहित्य भी कहते हैं। कालांतर में वेद व्यास ने इस ज्ञान को संकलित कर दिया। इसी कारण वेदों को श्रुति भी कहा जाता है। वेदों की संख्या कितनी है? चार है। पहला ऋग्वेद, दूसरा यजुर्वेद, तीसरा सामवेद, चौथा अथर्ववेद। इसमें ऋग्वेद सबसे प्राचीन तथा महत्वपूर्ण रचना है।
यजुर्वेद से यज्ञ की जानकारी मिलती है। यजुष शब्द का अर्थ होता है यज्ञ। सामवेद से संगीत की जानकारी मिलती है। साम का अर्थ संगीत अथवा गान होता है। जो व्यक्ति इन मंत्रों को गाता था, उसे उद्गाता कहा जाता था। अथर्ववेद की रचना अथर्वा अथवा एवं अथर्वा एवं अंगिरस ऋषि ने किया। इस कारण इस वेद को अथर्वांगिरस वेद भी कहा जाता है। इस लोक परलोक, इसमें क्या क्या वर्णन है? लोक का, परलोक का, जादू टोना का, ब्रह्म विद्या का, लौकिक आचार व्यवहार का, कृषि आपदा आदि का, इस सब का वर्णन किया गया है। इसके बाद हम लोग चलते हैं ब्राह्मण ग्रंथों की ओर। यज्ञ के विषयों को प्रतिपादित करने वाले ग्रंथों को क्या कहते हैं? ब्राह्मण ग्रंथ। यज्ञ में क्या क्या विषय होते हैं? यज्ञ और कर्मकांड के विधि विधान जो है उनको समझने के लिए इनकी रचना की गई थी। वैदिक श्लोकों एवं संहिताओं की टीकाएं इनमें मिलती है। प्रमुख ब्राह्मण कौन कौन है? ऐतरेय ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण, पंचविश ब्राह्मण एवं गोपथ ब्राह्मण। आरण्यक, आरण्यक की शब्द की उत्पत्ति अरण्य से हुई है। अरण्य का अर्थ होता है वन। अतः आरण्यक ऐसे ग्रंथों को कहा जाता है जिनका अध्ययन वन में किया गया हो या वन में किया जा सके। उपनिषद, उप का अर्थ निकट एवं निषद का अर्थ बैठना होता है। अर्थात यतः गुरु के गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किए गए ज्ञान के आधार पर लिखे गए ग्रंथों को क्या कहते हैं? उपनिषद कहते हैं। उपनिषदों में प्रमुख हैं बृहदारण्यक एवं छांदोग्य उपनिषद। उपनिषद से भारतीय दर्शन एवं इतिहास की जानकारी मिलती है। वेदांग, वेदांग से भारतीय समाज एवं धर्म पर प्रकाश पड़ता है। वैदिक अध्ययन के लिए विशिष्ट विद्याओं की शाखाओं को वेदांग कहा जाता है। वेदांग संख्या में छह है। छह वेदांग है। पहला शिक्षा, दूसरा कल्प, तीसरा व्याकरण, चौथा निरुक्त, पांचवा छंद एवं छठा ज्योतिष। इस प्रकार वेदांगों से वैदिक ज्ञान का अध्ययन सरल हो जाता है। वेदांग के बाद सूत्र साहित्य है। कालांतर में सूत्रों की रचना हुई। धर्म पर प्रकाश डालने वाले सूत्र को धर्म सूत्र, गृह संस्कारों पर प्रकाश डालने वाले सूत्र को गृह सूत्र कहा जाता है। उसके बाद हम चलते हैं स्मृतियों पर। सूत्रों के पश्चात स्मृतियों की रचना हुई। स्मृतियों में मनु एवं याज्ञवल्क्य स्मृतियाँ प्रमुख हैं। स्मृतियों से तत्कालीन समाज के विभिन्न कार्यकलापों पर प्रकाश पड़ता है।
उसके बाद कई एक महाकाव्य लिखे गए। वेदों के पश्चात महाकाव्यों का विशिष्ट महत्व है और इनकी गणना ऐतिहासिक साहित्य के अंतर्गत की जाती है। ये महाकाव्य है रामायण एवं महाभारत। रामायण के रचयिता महाकवि वाल्मीकि एवं महाभारत के वेद व्यास थे। इन महाकाव्यों से तत्कालीन समाज, सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक, आर्थिक स्थिति पर प्रकाश, व्यापक प्रकाश पड़ता है। अब पुराणों की ओर चलते हैं। पुराण का अर्थ प्राचीन होता है। पुराणों में प्राचीन भारत के इतिहास, धर्म, आख्यान, विज्ञान, राजनीतिक स्थिति आदि का विस्तृत रूप से विवरण है। पुराणों की संख्या अट्ठारह है, परंतु इनमें से पाँच का ही ऐतिहासिक महत्व है। ये है मत्स्य पुराण, पद्म पुराण, मत्स्य पुराण, भागवत पुराण, विष्णु पुराण, वायु पुराण और ब्रह्मांड पुराण। अन्य पुराणों के नाम इस प्रकार हैं: ब्रह्म पुराण, पद्म पुराण, शिव पुराण, नारदीय पुराण, मार्कंडेय पुराण, अग्नि पुराण, भविष्य पुराण, ब्रह्मवैवर्त पुराण, लिंग पुराण, वराह पुराण, स्कंद पुराण, कूर्म पुराण एवं गरुड़ पुराण प्रमुख है। बौद्ध साहित्य ब्राह्मण ग्रंथों के समान ही बौद्ध ग्रंथों में भी प्राचीन भारतीय इतिहास पर व्यापक प्रकाश पड़ता है। प्रमुख बौद्ध साहित्य है पीटक। पीटक माने होता है पिटारा। पीटकों की संख्या है तीन है, यानी ये कौन कौन से पीटक है? पहला विनय पीटक, दूसरा सूत्र पीटक और तीसरा अभिधम्म पीटक। विनय पीटक में मठ में रहने वाले भिक्षुओं के लिए आवश्यक निर्देश है। जो मठ में निवास करते हैं बौद्ध भिक्षु, उनके लिए निर्देश लिखा हुआ है। सूत्र पीटक में महात्मा बुद्ध के उपदेशों का सार लिखा हुआ है। बुद्ध भगवान जो उपदेश दिए वह किसमें है? सूत्र पीटक में। अभिधम्म पीटक में क्या है? सार संग्रह। इसमें महात्मा बुद्ध के उपदेशों की भाषा क्या है? पाली। पाली भाषा में भगवान बुद्ध उपदेश दिए थे। जनता की उस समय भाषा जो थी वह पाली थी। बौद्ध साहित्य में जातक का दूसरा प्रमुख स्थान है। जातक में महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों का विवरण है, जो पाँच सौ उनचास कथाओं के रूप में है। इन कथाओं से तत्कालीन सामाजिक, धार्मिक एवं आर्थिक स्थितियों पर प्रकाश पड़ता है। इसके अलावा मिलिंद पन्हो, दीपवंश, महावंश एवं संस्कृत में लिखित दिव्यावदान, मंजूश्री मूलकल्प एवं ललित विस्तार का अत्यधिक महत्व है। जैन साहित्य के रूप में जैन साहित्य भी बौद्ध साहित्य के समान ही जैन साहित्य भी धार्मिक होते हुए ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। जैन ग्रंथों में भद्रबाहु, जैन ग्रंथों में भद्रबाहु चरित, परिशिष्टि पर्वन, पुण्याश्रव, कथाकोश, लोक विभाग आदि महत्वपूर्ण है। जैन साहित्य बारह अंगों में विभक्त है। जैन साहित्य से तत्कालीन भारत के राजतंत्रों एवं गणतंत्रों पर व्यापक प्रकाश पड़ता है। जैन ग्रंथ किसी एक काल की रचना नहीं है। इन ग्रंथों का वर्तमान स्वरूप 526 ईस्वी पूर्व में वल्लभी, जो गुजरात में है, की सभा में प्रदान किया गया था। जैन साहित्य के अंतर्गत रचित सर्वाधिक महत्वपूर्ण हेमचंद्र द्वारा लिखित परिशिष्टि पर्व है। महाभारत में वर्णित है कि विद्या के समान नेत्र तथा सत्य के समान कोई दूसरा तप नहीं है। नास्ति विद्या समम चक्षु नास्ति सत्यम समम तपः। इसे मोक्ष का महान साधन माना गया है। सा विद्या या विमुक्तये। सुभाषित रत्न भंडार में कहा गया है कि जीवन की समस्त कठिनाइयों तथा बाधाओं को दूर करने वाले ज्ञान रूपी नेत्र जिसे प्राप्त नहीं है वह वस्तुतः अंधा है। प्राचीन भारतीयों का यह दृढ़ विश्वास था कि शिक्षा द्वारा प्राप्त एवं विकसित की गई बुद्धि ही मनुष्य की वास्तविक शक्ति होती है। बुद्धि अस्त बलम तस्य। बुद्धि से विहीन व्यक्ति वस्तुतः पशु तुल्य है। विद्या विहीनम पशु समानम। विद्या विनय प्रदान करती है। विनय से पात्रता, निपुणता आती है। पात्रता से व्यक्ति धन प्राप्त करता है। धन से धर्म तथा अंततोगत्वा सुख की प्राप्ति होती है। प्राचीन शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य व्यक्ति के चरित्र का निर्माण करना था। ब्रह्मचर्य आश्रम में रहते हुए शौच, आचार, स्नान, संध्योपासना आदि विद्यार्थी के चरित्र चरित्र के मूल आधार थे, जो उसके चरित्र का उत्थान करते थे। प्राचीन शिक्षा का एक उद्देश्य विद्यार्थी के व्यक्तित्व का पूरा विकास यानी सर्वांगीण विकास करना था। आत्मसंयम एवं आत्मानुशासन की प्रवृत्तियाँ भी व्यक्तित्व के निर्माण में सहायक होती थी। प्राचीन शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति को नागरिक एवं सामाजिक कर्तव्यों का बोध कराकर उसे सुयोग्य नागरिक बनाना भी था। संस्कृति का संरक्षण तथा प्रसार करना भी शिक्षा का उद्देश्य था। पाठ्यक्रम में वैदिक साहित्य के अलावा दर्शन, धर्मशास्त्र, व्याकरण, खगोल विद्या, मूर्तिकला, वैधक, पोत पोत निर्माण कला, गायन, वादन, चित्रकला, गणित, नृत्य, मूर्तिकला, कृषि, पशुपालन, वाणिज्य, चिकित्सा विधि, सैनिक शिक्षा, प्रशासनिक प्रशिक्षण आदि लिए जाते थे। शिक्षा के पाठ्यक्रम में चार वेद, छह वेदांग, चौदह विद्याएँ, अठारह शिल्प, चौंसठ कलाएँ आदि सम्मिलित थे। यानी चौंसठ कलाओं की शिक्षा दी जाती थी उस समय, सोचिए। प्राचीन भारतीय शिक्षा पद्धति का एक प्रमुख तत्व गुरुकुल व्यवस्था है। गुरुकुल व्यवस्था में विद्यार्थी अपने घर से दूर गुरु के घर पर निवास कर शिक्षा प्राप्त करता था। प्राचीन काल में गुरु शिष्य संबंध अत्यंत मधुर एवं सौहार्दपूर्ण थे। भारतीय समाज में गुरु को अत्यंत महत्वपूर्ण आदरपूर्ण स्थान दिया गया है। उसे देवता माना जाता था। अधिकतर ख्याति प्राप्त आचार्य अपने निजी शिक्षण केंद्र स्थापित करके विद्यार्थियों को शिक्षा प्रदान करते थे। सभी ग्रंथों में गुरु की सेवा शुश्रूषा को शिष्य का पुनीत कर्तव्य बताया गया है। प्राचीन भारतीय शिक्षा में शुल्क प्रदान करने का कोई निश्चित नियम नहीं था। प्रायः शिक्षा निःशुल्क होती थी। शिक्षा प्रदान करना विद्वानों एवं आचार्यों का पुनीत कर्तव्य माना गया था। शिक्षा का शिष्य का कर्तव्य था कि वह ज्ञानदाता आचार्य को कुछ न कुछ धन दक्षिणा के रूप में अवश्य प्रदान करे। वैदिक शिक्षा के साथ साथ बौद्ध शिक्षा एवं जैन शिक्षा भी प्राचीन काल में व्यापक रूप से प्रचलित थे। नालंदा एवं विक्रमशिला विश्वविद्यालय बौद्ध शिक्षा एवं वल्लभी जैन शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। धर्मनिरपेक्ष साहित्य पर चर्चा करते हैं। धर्मनिरपेक्ष सेकुलर लिटरेचर के अंतर्गत कल्पना प्रधान लोक साहित्य एवं जीवन चरित्र विदेशियों के द्वारा भारत के विषय में लिखे गए वर्णन आदि आते हैं, जो ऐतिहासिक दृष्टि से विशेष महत्व रखते हैं। इनमें कौटिल्य का अर्थशास्त्र, विशाखदत्त का मुद्रा राक्षस, कालिदास की रचनाएँ, ऋतुसंहार, मेघदूत, कुमार संभव, रघुवंश, मालविकाग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम, अभिज्ञान शाकुंतलम, ये कालिदास की रचनाएँ हैं। बाणभट्ट की हर्षचरित, पतंजलि का महाभाष्य, गार्गी संहिता, कल्हण की राजतरंगिणी, अश्वघोष घोष की अश्वघोष की तीन रचनाएँ, बुद्धचरित, सुंदरानंद एवं सारिपुत्र प्रकरण। इसमें दो महाकाव्य हैं तथा अंतिम नाटक ग्रंथ है। यानी सारिपुत्र प्रकरण क्या है? नाटक ग्रंथ है। दंडी की तीन रचनाएँ हैं, काव्यादर्श, दश कुमार चरित एवं अवंती सुंदरी कथा। पद्मगुप्त परिमल द्वारा रचित साहित्य है नव साहसांक साहसांक चरित, भारवी रचित है किरातार्जुनीयम, वाक्पति राजमंजू वाक्पति राजमुंज द्वारा रचित गौड़बाहो, बिल्हण द्वारा रचित विक्रम विक्रमांक देव चरित, चंद बरदाई द्वारा रचित पृथ्वीराज रासो महत्वपूर्ण ऐतिहासिक साहित्य है। इसके अलावा विदेशी यात्री द्वारा भी लिखे गए ग्रंथ भी प्राचीन साहित्य एवं इतिहास के दृष्टि से महत्वपूर्ण है। मेगास्थनीज की इंडिका, टॉलेमी की भूगोल, प्लिनी की नेचुरल हिस्ट्री, फाह्यान ह्वेनसांग एवं इत्सिंग का यात्रा वृत्तांत, तिब्बती लामा तारानाथ द्वारा रचित कंगयूर एवं तंगयूर, अल्बेरूनी की तबकात हिंद आदि प्रमुख साहित्यिक रचनाएँ हैं, जिससे प्राचीन भारत के इतिहास, धर्म, दर्शन एवं अन्य विशेषताओं की जानकारी मिलती है। प्राचीन भारत के साहित्य इतिहास के लेखन में विभिन्न भाषा एवं लिपि का प्रयोग किए गए हैं। संस्कृत, पाली, प्राकृत एवं अन्य क्षेत्रीय भाषाओं का प्रयोग किया गया है। प्राचीन भारतीय शिक्षा। प्राचीन भारतीय शिक्षा का अध्ययन करने के लिए शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य पाठ्यक्रम गुरुकुल पद्धति था। प्राचीन विश्वविद्यालय नालंदा, वल्लभी, विक्रमशिला की जानकारी, गुरु शिष्य संबंध, शिक्षण शुल्क, परीक्षा तथा उपाधि आदि की जानकारी प्राप्त करना आवश्यक है।
प्राचीन भारतीय शिक्षा का उद्देश्य मानव का कल्याण तथा वसुधैव कुटुम्बकम की धारणा पर आधारित था। यही कारण है कि अति प्राचीन सभ्यता अभी भी विभिन्न परेशानियों को झेलते हुए आज भी यह कायम है। भौतिक एवं आध्यात्मिक उत्थान तथा विभिन्न उत्तरदायित्वों का विधिवत निर्वाह करने के लिए शिक्षा की महती आवश्यकता को सदा स्वीकार किया गया है। वैदिक युग से ही इसे प्रकाश का स्रोत माना जाया गया है, जो मानव जीवन के विभिन्न क्षेत्रों को आलोकित करते हुए उसे सही दिशा निर्देश देता है। सुभाषित रत्न संदोह में कहा गया है कि ज्ञान मनुष्य का तीसरा नेत्र है और जो उसे समस्त तत्वों को मूल को जानने में सहायता करता है तथा सही कार्यों को करने की विधि बताता है। अतएव भारत का जो हमारा गौरवपूर्ण इतिहास है और गौरवपूर्ण साहित्य है और हमारी जो प्राचीन शिक्षा पद्धति थी, इन सब के बारे में जानकारी प्राप्त करके हमें अपनी महान सभ्यता और संस्कृति के बारे में इतिहास के माध्यम से जानने का अवसर मिलता है। इसी चर्चा के, इसी बातों के साथ आज की चर्चा समाप्त की जाती है। धन्यवाद।